तो गाइस Groww एप्लीकेशन में FUND Add करते समय हमारे बहुत सारे भाई लोगों को कई तरह के एरर्स आ रहे हैं, जिनमें से पेमेंट पेंडिंग लिख करके आ जाता है, साथ में पेमेंट डिस्क्लाइन बाय बैंक का इशू आता है, साथ में गूगल पे और फ़ोन पे में भी पेमेंट फेल्ड हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं अपने Groww एप्लीकेशन में फंड यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ। जैसे ही मैं ऐड पर क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रिडायरेक्ट कर रहा है मेरे फ़ोन पे पर, और फ़ोन पे में मैं यहाँ से पेमेंट सिंपली यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ, अपना यूपीआई पिन वगैरह डाल देता हूँ। और यूपीआई पिन डालने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर मेरा जो पेमेंट है, ठीक है, इस तरीके से प्रोसेसिंग होता है, कनेक्टिंग सिक्योरली होता है, लेकिन यहाँ पर पेमेंट जो है कि फेल हो जा रहा है। डन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑनगोइंग पेमेंट लिख रहा है, we are verifying your payment status. तो देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है payment decline by bank, please retry और choose another mode of payment. तो बेसिकली ये प्रॉब्लम आ क्यों रहा है, ठीक है, पेमेंट बार बार फेल क्यों हो जा रहा है, तो आप लोग को इसके बारे में डिटेल से बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, जिससे कि आप लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके। बेसिकली जब भी आप बार बार करेंगे तो आपके सामने ये इशू आएगा, लेकिन आप लोगों को एक छोटी सी चीज़ ध्यान देनी है कि देखिए जब भी आप Groww एप्लीकेशन में अपना FUND Add कीजिएगा, ठीक है, तो आप लोग जैसे यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा दूँ, जैसे यहाँ पर जो है कि अपने प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, इसके बाद ऐड मनी पर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आप लोग जो है कि उसी बैंक अकाउंट से पेमेंट करना है जो बैंक अकाउंट आपने जो है कि Groww एप्लीकेशन में लिंक कर रखा है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी बैंक अकाउंट आपने Groww एप्लीकेशन में लिंक कर रखा है वो यहाँ पर शो कर देगा। देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, तिरपन नवासी लिखा हुआ है, ठीक है, यानी कि जो एसबीआई का मेरा अकाउंट इसमें लिंक है, इसी नंबर के जरिए इसी खाते से ही Groww एप्लीकेशन में FUND Add होगा। अदरवाइज किसी दूसरे बैंक अकाउंट से अगर मैं FUND Add करूंगा तो वो काम नहीं करेगा, यहाँ पर FUND Add नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि आपके सामने मैं आपको दिखा दूं कि सिंपली मैं यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ जो है कि आपके सामने वेट कर रहा हूँ और यहाँ पर मैंने सिंपली यहाँ पर फ़ोनपे को सेलेक्ट कर लिया। यहाँ इसके बाद सिंपली यहाँ पर तिरपन नवासी भी लिख रहा है, ठीक है, और मैं यहाँ से जो है कि यूपीआई पिन वगैरह भी मैं इंटर कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, जो भी मेरा यूपीआई पिन है, ठीक। यूपीआई पिन इंटर करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि ये पेमेंट जो है कि फेल हो जा रहा है, ठीक है, पेमेंट फेल हो जा रहा है और यहाँ पर जो है कि डिस्क्लाइन बाई बैंक जो है का इशू आ रहा है। यहाँ पर देखिए बैंक जो है कि पेमेंट को डिस्क्लाइन कर दे रहा है क्योंकि बैंक डायरेक्टली Groww को पेमेंट नहीं करना चाह रहा है, ठीक है। और हालांकि मैं आप लोग को दिखा दूं कि यहाँ मेरा तिरपन नवासी एस बी आई का अकाउंट है, लेकिन मैं यहाँ पर पेमेंट किससे कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं पेमेंट कर रहा हूँ बैंक ऑफ बड़ौदा से, ठीक है, बैंक ऑफ बड़ौदा से पेमेंट कर रहा हूँ, इसलिए मेरा यहाँ पर पेमेंट नहीं ले रहा है। और मुझे यहाँ पर जो पेमेंट करने की ज़रूरत है वो एसबीआई से पेमेंट करने की ज़रूरत है, जिसमें जो है कि तिरपन नवासी खाते में जो है कि लिंक है उसी नंबर से, वहीं पर से आप पेमेंट करने की ज़रूरत है। देख सकते हैं पेमेंट पेंडिंग लिख दिया, ठीक। तो देखिए जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एसबीआई यहाँ पर Groww यूपीआई यहाँ पर ऑलरेडी बना हुआ है। यहाँ पर Groww यूपीआई के भी थ्रू भी कर सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर डालेंगे तो Groww के यूपीआई में मेरा State Bank of India link है, तो यहाँ से डायरेक्ट जैसे ही अपना यूपीआई पिन डालेंगे तो मेरा पेमेंट हो जाएगा, ठीक। लेकिन सेकंड कंडीशन ये है कि अगर आप लोग जो है कि गूगल पे के थ्रू पेमेंट करने जा रहे हैं, ठीक है, तो गूगल पे के थ्रू पेमेंट करने पर आपके जो है कि खाते में गूगल पे में जो बैंक अभी Groww एप्लीकेशन में लिंक है, ठीक है, वो बैंक अकाउंट लिंक होना चाहिए। अगर कोई दूसरा बैंक अकाउंट लिंक है आपके Groww एप्लीकेशन में, सॉरी गूगल पे में, तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। अभी आप देखिएगा मेरा सौ रुपये जो है कि तुरंत ही पेमेंट ऐड हो जाएगा। मैं यहाँ पर गूगल पे के थ्रू कर रहा हूँ, ठीक। और यहाँ पर देखिए गूगल पे से करने पर पेमेंट मेरा इसलिए ऐड हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि मेरा यहाँ पर गूगल पे में ये मेरा एसबीआई का अकाउंट जो है कि लिंक है, ठीक है, इसलिए जो है कि मेरा यहाँ पर पेमेंट जो है कि सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखते हैं, मैंने यूपीआई पिन वगैरह डाल दिया है, देख सकते हैं कि पेमेंट सक्सेस हो गया यहाँ पर और ऑनगोइंग पेमेंट हो रहा है, पेमेंट जो है कि सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इस चीज़ का ध्यान देंगे कि जो खाता आपके Groww एप्लीकेशन में लिंक है उसी खाते से ही पेमेंट होगा, चाहे गूगल पे से कीजिए चाहे फ़ोन पे से कीजिए। अगर डिफरेंट अकाउंट से करेंगे तो वहाँ पर कई तरह के इशू आप लोग को देखने के लिए मिलेंगे। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को हेल्प मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।